तो कैसे हैं आप लोग? आ गए फिर से? अरे अब तो मैं थक गया हूँ तुम्हारी बेइज्जती कर करके। कितने शॉर्टकट मारोगे? थोड़ी तो गाड़ी को ब्रेक लगाओ। अरे चलो मान लिया कि एग्जाम से पढ़ना है, पर कितने पढ़ाकू बनोगे? इतने पढ़ाकू तो हमारे कॉलेज के प्रोफेसर भी नहीं हुआ करते थे। तो ज़्यादा देर ना करते हुए आपको एक बात बता देता हूँ कि ये वाला जो लेक्चर है इसके बाद मैं खुद ही आपको ब्रेक दे देता हूँ, क्योंकि हमारा first chapter of control engineering इस लेक्चर के बाद कंप्लीट हो जाएगा। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ज्ञान की गंगा का बहाव। और हर बार की तरह बोलना ना पड़े, ईयरफोन पहन लेना। पहन लिया? अरे यार हर लेक्चर के बाद बहुत पढ़ाकू होते ही जा रहे हो तुम लोग को, लिमिट ही नहीं है। वाह। तो हमने हमारे मेन टॉपिक जो है ओपन लूप क्लोज लूप दोनों का कंपैरिजन, कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी, ये सारी फालतू बात पहले के लेक्चर में देख चुके हैं। तो अब क्या बाकी रहा? अब एक छोटा सा यानी पिद्दी जैसा लल्लू पल्लू टॉपिक बाकी है, जो कभी कभी एग्जामिनर्स का मन हो तो पूछ लेते हैं कि चलो पास करने के लिए 2 मार्क्स के क्वेश्चन या 3 मार्क्स के में डाल देते हैं। तो वो ये तो नहीं है, लेकिन इससे रिलेटेड है। कैसे वो आपको बाद में पता चलेगा। तो पहला है भाई Homogeniwty ऑफ सिस्टम। तो Homogeniwty ऐसी प्रॉपर्टी आपके सिस्टम में हम कब कहते हैं? बहुत ही सिंपल लॉजिक है। ये एक कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए तो आपका सिस्टम होमोजीनियस हो जाएगा, या फिर उसके अंदर Homogeniwty की प्रॉपर्टी आ जाएगी, ऐसा आप बोल सकते हैं। तो क्या है वो कंडीशन? तो बहुत सिंपल है कि LHS और RHS दोनों में हर बार कॉमन कांस्टेंट मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए। कैसे? अभी एक सिंपल एग्जांपल से देखते हैं। तो मान लीजिए हमारे पास इक्वेशन है इनपुट और आउटपुट के रिलेशन का कि y equal to 4x। अब इसके अंदर अगर मैं x की वैल्यू यानी हमारे इनपुट की वैल्यू 1 करूं तो y की वैल्यू 4 हो जाएगी, इनपुट वैल्यू x को 2 करूं तो y output मुझे 8 मिल जाएगा। तो यहाँ पे हर बार दोनों के अंदर जो मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, पहले 1 मल्टीप्लाई हुआ इक्वेशन में, बाद में 2 मल्टीप्लाई हुआ, तो ये कांस्टेंट मल्टीपल मेंटेन होना चाहिए, यानी लीनियर रिलेशन आपको मिलना चाहिए इक्वेशन। तो आपका सिस्टम होमोजीनियस है हम बोल सकते हैं, यानी LHS और RHS same multiples में इंक्रीज होना चाहिए या डिक्रीज होना चाहिए।
अब होमोजीनियस कब नहीं होगा, तो उसके लिए ऐसा इक्वेशन कुछ होगा कि y equal to x square. अब अगर इसमें मेरे इनपुट सिग्नल को मैं x रखूँ तो y 1 आएगा, तब मेरा मल्टीपल सेम होगा। लेकिन अगर 2 3 4 वगैरह वगैरह कुछ भी वैल्यू आ गई तो बाद में y की सटक जाती है, वो हमारा लीनियर रिलेशन या फिर मल्टीपल सेम नहीं रखता, वहाँ पर स्क्वायर के रूप में पावर बढ़ती जाती है, या फिर वहाँ पे आप बोल सकते हैं मल्टीपल्स सेम क्वांटिटी में इंक्रीज नहीं हो रहे। इसलिए ये जो इक्वेशन होगा या फिर इस टाइप का जो सिस्टम होगा जिसमें इनपुट और आउटपुट का रिलेशन स्क्वायर का फंक्शन है या फिर रूट का फंक्शन है, ये जो नाम देना है वो दे दो यार, तो वो होमोजीनियस नहीं होगा। अब दूसरी प्रॉपर्टी वो है भाई additivity ऑफ सिस्टम। तो अब तो इसके तो नाम में ही काम है भाई कि एडिशन से रिलेटेड कुछ है, तो यहाँ पे भी एक ही कंडीशन याद रखनी है कि additivity के अंदर सिस्टम का जो रिस्पॉन्स है किसी भी इनपुट्स के सम को, यानी अलग अलग कोई इनपुट है उन सब के सम को अगर आप डालोगे, यानी कि पहले 5 बार टेम्परेचर, सॉरी 5 बार प्रेशर और 6 बार प्रेशर, दोनों का कंबाइंड आप 11 बार प्रेशर का इनपुट दो, तो फिर जो आउटपुट आ रहा है वो आउटपुट अगर आपने इंडिविजुअली जो इनपुट दिए हैं उनके आउटपुट का समेशन करो तो सेम आना चाहिए। तो ये सुनने में बड़ा दिमाग खराब करने वाला टॉपिक लग रहा है, लेकिन अभी एक इक्वेशन से समझते हैं आपका क्लियर कट दिमाग में बैठ जाएगी बात। तो वही अपना घिसा पिटा इक्वेशन x equal to 4y। तो मान लीजिए मैंने y की जगह डाल दिया कुछ y1, तो x1 हो जाएगा 4y1, और y अगर होगा y2 तो x2 हो जाएगा 4y2। तो अब यहाँ पर x का कॉमन फंक्शन मेरा होगा x1 plus x2, और हम जानते हैं कि x1 plus x2 क्या आएगा, 4y1 plus 4y2। ये तो भाई जनरल बात है, लेकिन अब additivity को चेक कैसे करते हैं वो अब ये मेन स्टेप है कि x is a function of summation of y1 plus y2, ये कंडीशन मेंटेन होनी चाहिए नीचे वाली 4f bracket y1 plus y2। तो इसका जो आंसर आएगा, क्योंकि यहाँ पर दोनों में ही फोल्ड मल्टीप्लिकेशन है तो 4 कॉमन ले लो और y की जगह y1 plus y2 डाल दो। यानी पहले फंक्शन ऑफ y था तो हमने सिर्फ y लिखा, लेकिन अब function of y1 plus y2 है तो उनकी वैल्यू हमने डाल दी और फंक्शन के 4 मल्टीप्लाई कर दिया। तो इसका आंसर ये जो है 4y1 plus 4y2, ये पहले वाले आंसर से मैच कर रहा है। यानी अगर आप इंडिविजुअली लेकर मल्टीप्लाई करो या साथ में पहले से ही मल्टीप्लाई ऐड करो, कुछ फर्क नहीं पड़ता, सारा घुमा फिरा के वही आता है। तो ऐसी प्रॉपर्टी को रखने वाले को हम बोलते हैं additivity ऑफ सिस्टम। आ हा हा, लास्ट लेक्चर पे आ गए फिर भी इनको शांति नहीं पड़ती है, ऐसे फालतू सवाल पूछने आ ही जाते हैं उठ के ये लोग। देखते हैं इस बार क्या फालतू सवाल लाए अपने लिए।
सर सर सर, मैं एल्विन बोल रहा हूँ। सर ये आप जो करा रहे हो नया टॉपिक Homogeneity और additivity, ये दोनों का क्या काम पड़ता है सर? बहुत फालतू टॉपिक लग रहा है, इनका कुछ यूज है? नहीं हो तो छोड़ दो ना सर।
अरे कैसे समझाऊं इन गधों को, नहीं गधा नहीं, गधा नहीं, गधों को, तुम्हें गधों का नाम देके मैं गधों की इज्जत नहीं लुटाना चाहता, क्या करूं इनका। अरे मैंने बोला तो था कि ये दो टर्म इंपॉर्टेंट नहीं है, इनसे रिलेटेड कोई टर्म है वो इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछते, तो वही समझाने के लिए तो ये बता रहा था। तो थोड़ी शांति तो रखा करो, अभी समझा रहा हूं ना, थोड़ा अभी शांति नहीं रख सकते? चलो अपना कंटिन्यू करते हैं लेक्चर। तो जैसे कि मैंने कहा कि additivity और Homogeneity को तो इंडिविजुअल शायद ही पूछेंगे, लेकिन मेन क्या पूछते हैं कि concept of superposition of linear system. तो अब ये किस बला का नाम है? आपने सुपरपोजिशन ऑफ फोर्स सुने होंगे, सुपरपोजिशन ऑफ कुछ भी वगैरह वगैरह सुना होगा, लेकिन सुपरपोजिशन ऑफ linear systems ये स्पेशल टॉपिक है भाई कंट्रोल सिस्टम इंजीनियरिंग के अंदर। तो पहले तो जानना जरूरी है कि भाई linear systems कौन सा है। तो जिस सिस्टम का मैथमेटिकल इक्वेशन Homogeneity और additivity को फॉलो करता हो तो उसे हम मैथमेटिकली linear systems बोल देते हैं। सीधी बात है कि होमोजीनियस और additivity फॉर्मुलेशन होनी चाहिए उसके अंदर, तो वही वो आपका linear systems है। अब सुपरपोजिशन कैसे होगी? तो सुपरपोजिशन का बहुत ही सिंपल ये फॉर्मूला है कि फंक्शन ऑफ x1 अगर 2y1 होता है तो फंक्शन ऑफ x2 2y2 होना चाहिए, और function of x1 plus x2 क्या हो जाएगा तो सिंपल दोनों का कंबाइंड 2y1 plus 2y2। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फर्स्ट स्टेज के अंदर हमारा जो मल्टीप्लिकेशन है वो भी 2 था, और सेकेंड स्टेज में जो additivity प्रॉपर्टी है वो भी आ गई। तो इस तरह से Homogeneity और additivity को हम linear systems भी कहते हैं, और linear systems कभी भी सुपरपोजिशन के कॉन्सेप्ट को फॉलो करते ही हैं 99.99% केस के अंदर। और यही प्रिंसिपल भाई अपना सुपरपोजिशन का पोजिशन प्रिंसिपल है, जिसके लिए हमने वो दो एक्स्ट्रा टॉपिक पढ़ के हमारा दिमाग खराब किया, टाइम बिगाड़ा। लो भाई अब भी शांति नहीं है, लास्ट लेक्चर में तो मुझे शांति से कंटिन्यू करके पढ़ाने दो बेवकूफ़ो।
<laughs> हेलो सर, मैं केल्विन बोल रहा हूँ। सर आपका ये पूरा मेरे ख्याल से अब चैप्टर पूरा होने आ गया है। मुझे कंट्रोल सिस्टम का आइडिया भी बहुत अच्छे से आ गया, लेकिन और अच्छा आइडिया के लिए, और अच्छा आइडिया के लिए एक पूरा ऐसा धांसू एग्जाम्पल करा दो ना सर, कि जिसमें हमें पूरा एक बार रिवाइज भी हो जाए और ओपन लूप क्लोज लूप कैसे काम करते हैं असली कंडीशन में, प्रैक्टिकल कंडीशन में, वो भी पता चल जाए सर। ऐसा कुछ धांसू एग्जाम्पल बता दो ना।
चलो कम से कम अंत में ही सही थोड़ी तो अक्ल आई, थोड़ा तो इंटेलिजेंट सवाल पूछा इन लोगों ने कि ये सारे टॉपिक कंप्लीट करने के बाद अब एक ऐसा फाइनल फाड़ू एग्जाम्पल हम देख लेते हैं कि जो आपको बता देता है कि प्रैक्टिकली आपके कंट्रोल सिस्टम कहाँ काम लगते हैं और कैसे काम लगते हैं। तो हम देखने वाले भाई application areas of control system. तो अगर मैं एक एक करके नाम बोलने जाऊंगा तो बहुत ही लंबी चौड़ी लिस्ट बन जाएगी, इसलिए एक जनरल टर्म लिखा देता हूँ, यानी एक जनरल सेंटेंस लिख देता हूँ कि कंप्यूटर कंट्रोल के अंदर जितने भी सिस्टम चलते हैं कंप्यूटर से कंट्रोल्ड, वो सारे कंट्रोल सिस्टम के एरिया है। अब उनमें से सबसे बेस्ट एग्जाम्पल मैकेनिकल वालों का फेवरेट, उनके लिए एक ही चारा वर्क फ्रॉम होम के लिए, वो है CNC, यानी computer numerically controlled machine tool. तो यहाँ पे आप उसका block diagram with a few schematic diagram देख सकते हैं। तो CNC machine क्या करती है? तो बेसिकली हमें लोहे के अंदर काट के कोई एक फाइनल प्रोडक्ट बनाना है, काट के, ड्रिल करके, मिलिंग करके, कुछ भी प्रोसेस करके। तो CNC machine एक ऐसी मशीन है जिसके अंदर कटिंग टूल और टेबल का मोशन कंप्यूटर कंट्रोल करता है, उनकी स्पीड, उनकी डायरेक्शन, उनका सब कुछ, उनका इनफैक्ट कूलेंट का फ्लो भी, ये सब 100% कंप्यूटर के कंट्रोल में है। क्योंकि कंप्यूटर को हमने एक बार प्रोग्राम भर दिया कि भाई इस तरह से तुम्हें मोशन करना है, इतनी स्पीड रखनी है, इस डायरेक्शन में जाना है, फिर वो उसे 100% फॉलो करेगा विदाउट एनी डिफेक्ट। तो यहाँ पर मेन हमारा ऑब्जेक्टिव है कि वर्क पीस का शेप प्रॉपर कट होना चाहिए और with proper cutting speed and feed, क्योंकि कटिंग ऑपरेशन के अंदर स्पीड और फीड सबसे मेन पैरामीटर होते हैं विद डायरेक्शन ऑफ कोर्स। तो हमें डायरेक्शन और स्पीड ऑफ टेबल इनको कंट्रोल करना मेन है, सबसे मेन। तो कितना मोशन देना है उसके लिए हमने मोटर्स लगाई हुई है, 3 मोटर होती है टेबल की, दोनों डायरेक्शन के लिए 2 मोटर और एक हमारे कटिंग टूल के मोशन के लिए मोटर। तो इन मोटर्स को हमने कंप्यूटर प्रोग्राम से डिजिटल कंट्रोलर के जरिए कनेक्ट किया होता है। अब कंप्यूटर प्रोग्राम ने हमने कुछ कोड डाला होता है जिसे हम बोलते हैं CNC programming, वो आप आगे जाके पढ़ने वाले हो, तो अभी मैं आपका दिमाग नहीं खराब करूंगा उसके लिए। मेन हमारा टॉपिक क्या है कि यहाँ पे कंट्रोल सिस्टम कैसे काम कर रहा है इसके अंदर। तो ये जो मोटर है इसके अंदर कितना करंट भेजना है ये डिसाइड करता है हमारा डिजिटल कंट्रोलर, और उसको इनपुट कौन देता है, वो होता है कंप्यूटर प्रोग्राम का इनपुट। अब ये जो सर्वो मोटर को सिग्नल भेजता है तो सर्वो मोटर उतनी स्पीड से उस डायरेक्शन में टेबल को मोशन देती है। अब यहाँ पर पोजीशन को और स्पीड को मेजर करने के लिए हमने कुछ सेंसर लगाए हैं जिन्हें कहते हैं शाफ्ट एनकोडर और प्रॉक्सिमिटी सेंसर। शाफ्ट एनकोडर हमारे लीड स्क्रू की रोटेशन स्पीड को मेजर करते हैं और पोजीशन प्रॉक्सिमिटी सेंसर हमारे टेबल की पोजीशन को देखते हैं कि 5 मिलीमीटर आगे भेजना था, गया नहीं गया, तो कितना भेजना है उतना भेजो भाई। तो इस टाइप से जो डिफरेंस है, यानी कि स्पीड अगर कम हो रही है तो ज़्यादा करनी है, ज़्यादा हो रही है तो कम हो रही है, टेबल आगे चला गया तो पीछे लाना है, पीछे रह गया तो आगे लाना है, इस टाइप का जो डिफरेंस है उसे एरर सिग्नल के फॉर्म में डिजिटलाइज करके वापस कंट्रोलर को फीडबैक के रूप में भेजता है, चाहे पोजीशन हो या वेलोसिटी हो। और फाइनली ये जो कंटिन्यूस प्रोसेस है, जब तक आपका डिजायर्ड आउटपुट आपको नहीं मिलता तब तक यही लूपिंग चलती रहती है, यही प्रोसेस घुमा फिरा के चलता रहता है। फीडबैक आया वापस इनपुट गया, फीडबैक आया वापस इनपुट गया, और ये लंबी चौड़ी प्रोसेस होने के बाद आपको 100% एक्यूरेटली कट प्रोडक्ट मिलता है। तो ये 100% ऑटोमेशन का एक एग्जाम्पल है, यानी सेमी ऑटोमेशन कह सकते हैं या फिर 100% ऑटोमेशन ही है। बस एक बार आपको स्टार्टिंग में एक कोड बनाना है और उसको मशीन में घुसेड़ देना है और फिर वो मशीन अपना काम करती रहेगी। हाँ, यानी वर्क पीस भी नया नया आपको डालना है, उसके लिए भी आप मशीन डालो तो डाल सकते हो भाई, तुम्हारी मर्जी कितना खर्चा करना है। अब भैया इसके अलावा तो अंदर टॉपिक में घुसेड़ने जैसा कोई अलग आप मुझे तो पता नहीं है। तो इस बार अपने आप को शाबाशी दो और गालियों से, I mean तालियों से अपने आप की बढ़ाई करो कि तुमने एक चैप्टर, पूरा एक चैप्टर कंट्रोल इंजीनियरिंग का पूरा कर लिया है within less than 1 hour time, एक घंटे के टाइम से भी कम। भैया फुल मार्क्स लाओ तो मिठाई भेज देना और उस लाल बटन पे हवा से निकाल दियो।